मुझा अप्फर पूर्जिला के बोचेहां बलोग के अंदर एक छोटा सा गाओ गुढमी पड़ाई छेई जहां के किसान भहिया सा इस साल अच्छा धान उपजावे खातिर सपना देखले रहत दिन्दा लेकिन बारिस नहों के कारण धान के फसल बरबाद होगे लई और बहुत सारा खेत में धान के रोपनियों न भेले जेसे किसान बहुत चिंतित हथिन आउ हम एक किसान फूल कुमारी देवी हथिन जिनका से मिलाई छी लेव सत्वा पेलो कहला चिंता में डूबल हती धान ता सब सुख्ये गेल रोपनी में जे खर्चा भेल उह सब वेकार चल गेल हाँ हम तब दोबारा घटा में हती अच्छाई जिवका के इस सब अन्धान कुछ मिल सकाई छाई हाँ हमड़ा सके जिवका में जे भी यार्पी भाईया हतीन समुह में आके भी यार्पी भाईया वैचिन तो खेती के बीसे में जनकारी देचिन साथे साथे वीडियो देखा के खेती के नया नया तकनिक के बारे में बत वैच्छा थिन एकरा मारे में भी अरभी भाइया से बात करणों तो जरूर को इसमाला बतातर। हेलो आःएं में घबराय कि कोई बात नहाई। कल समू के मीटिंग में आव बिना बारिस के फसल जब बरबाद भेलाई है वोई पर चर्चा होताई और उकर समा धान भी निकालाल जताई हाँ भई आच्छा हमरा समू के मीटिंग में आवेला कही छी हाँ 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 तो ठीक है भई आम कल समों के मीटिंग में आवे छी हाँ दीदी तब धान के की समाचार है कैसन है धान अभी भाईया आप धान के लिए पूछ रह लिए अन्मा धान तो अतना रावदी है जो धान साफ सूग लख जे भी बाचल है से भी सूख रह लख और बाकी दीदी आहां सब के धान के की हाल है कैसन है अहां सब के धान भाईया जे भी धान रह लख से रहुदा के कारण सूख रहा है जे भी बचले वह सूख गे लख भाईया हमरों धान के तो वह हाल है हां दिदी, फूल कुमारी दिदी फोन केले रह थी, हुनका भी धान के बरा बुरा हाल है, धूब के कारण हुनकर भी धान सूख गेलाई और चिन्ता में रह थी, आज उभी आवे वाला हतन मीटिंग में सभी दिदी भाईया के परनाम? परनाम दिदी परनाम बैठू दिदी देखू दिदी बरसात नहोय के कारान धान सब सूख रहल है, ऐसे किसान के बहुत नुकसान है, बहुत सारा खेत में रोपनी भी ना भिलाखा दिदी। और एकर भर पाई कैसे कर आव एकरा बारे में आहां सब जाने के चाहाई छी? हाँ भाई या भाई या हाल बता दूँ हाँ दिदी मौसम के बदलाईत परिवेश के देखाईत में अरहर के खेती बहुत अच्छा उपाए है जेकरा हम सब लहरी कह छी दिदी भाई या लहरी के खेती करे से की फैदा है? दिदी लहरी के खेती में पानी नो के बराबर लगई छे दिदी एक कठा में कम से कम साथ किलो उपज होई या दिदी एक किलो लहरी के कीमत बजार में केते हाई? भाईया बजार में साथ रूपे लहरी भीकाई छी किलू अच्छा दिदी ते एक कठा में अगर साथ किलो लहरी भेला या साथ रूपे ये भीकाई छाई मार्केट में बजार में तो साथ गुने साथ एक कठा में 3600 के आनाज हाँ भाईया एक कठा में खर्च केतना लगाई छे हाँ दिदी खाद और बीज के खर्च जुरला से कठा में 200 रुपईया लगाई भाईया रहरी बोई के समय बच्चल हाई हाँ दिदी लहरी के खेती किस्म पर निर्भर कराई छे बी एसेम आर 736 जे किस्म हाई अभियोकर समय है दिदी जे करव आई अगस्त से लेकर 15 सितंबर तक कर सकाई छे आँ भाईया रहरी के खेती तो पिछात हो गले अब रभी के खेती कैसे होता है एकर भी उपाए हाई दिदी बी मल दिदी बहूत अच्छा सवाल कल थी नहssen है दिदी हम सब लहरी के साथे साथ दोहरा फथा भी लगा सकाई छी जैसे मक्का मतर बोरी इत्या दि भाईया, दोहरा फ़सल से की लाब है? दोहरा फ़सल से बहुत फायदा है दिदी अगर एक फ़सल नुकसान हो गेल तो दुसरा फ़सल से उकर भरपाई हो सकाई एमे खर पतबार कम होईया कैला की दोहरा फ़सल होई के कारान आई मेनी काउनी के जरूरत कम पराईया एकरा खेती करे के लिल भाईया की की करे के पराई छे एकर खेती करे के लिल सबसे पहले जमीन के तयारी करे के पराई छे तकल है कौन दीदी पहले खेत तयारी करी हन खेत के तयारी पहले भाईया हम करां ठीक है दीदी ठीक हुनका देख को खेत के तयारी हम हूँ कर लें भाईया हा दीदी तकल है हम इनका खेत में सबनी गोरा के खेत के तयारी कही से हो चीसे बताए दीदी चलून भाईया रहडी के खेत कैसे तयारी होती से बताए दू चलून दीदी हम ता चलते हाती ता पहले जमीन के तयारी में कौन-कौन समान लगताई वहां के हम अभी बतार हल ची एक ठो कोदारी चाही दीदी नापे के लेल इंची टेब भी चाही दीदी बरपतवार हटावे के लेल और रुपाई करे के लेल खुरपी भी चाही दीदी रस्सी रखला से एहे फैदा है कि दन सिधा भेल हकी न एकर पता आसानी से चल जाईया एक कठा खेत तैयारी करे के लेल 13 किलो बर्मी कमपोस्ट भी देवे के होई है दिदी भाईया बर्मी कमपोस्ट के कौन काम है दिदी बर्मी कमपोस्ट जेकरा लोग केचुवा खाद भी कहाई छाई ओकर मुख्य रूप से दू काम है पहिला ता नाइट्रोजान उपलवद करवाई छे मिट्टी में दूसरा जमीन के उर्बारा सक्ती के बरवाई छे भाईया समान ता बता देली अब जमीन के कैसे तयार होती से बता देली हाँ हाँ बिल्कुल बता रहा है ची देदी आइसी ही पहिले दौन बनावेके पराई छाए देखू दीदी आभी एगो दौन बन गेलाई आभ एपर के खार पतवार दौन पर के चुन लेना जरूरी है दीदी हाँ देदी इसलो है बिल्कुल आइसी रही तैयारी लगेल जाए ची सरी efecto और अब जन पराराई के विए याला रही है योन लेका हाँ हाँ दीक भ्यके कर लेकाले में आ अलू के दौन लेका हां दौन बनाः जाए ची देदी रश्री से एह फैदा है कि दाउन जेकरा कह छी यह एकदम सीधा हो भाया दूसरा दान के दूरी पर बनते हैं दीदी दान से दान के दूरी डेर मिटर होई छै जय कि अहां के हम इंची टेप से नाप के बता दाई थाती दीदी इंची टेप ले जा उधर कि डिर मीटर के दूरी पर दूसरा दौन खीचल जाता है यही तरह से जतना भी दौन होता है सब डिर मीटर के दूरी पर खीचल जाते है दी दी डेर मीटर के दूरी पर अब हम कुछ दौन बना ले ले दौन बनावे के समय में एगो साव धानी बढ़ते के पर खेत के जोन मुहे ढाल रहत वो ही मुहे दौन बनावे के चाहिए देखू दी दी जैसे आई खेत के ढाल ए मुहे हाई ता पानी इधर से आताई और इधर बह जाताई एही लेल दौन एही तरह से बनाएल जाताई भैया दौन ता बनिये जिला येकरा उपरार कुछ परेती है अब जहाई दीदी सारा दौन पर बर्मिक कंपोस्ट के चुवा खाजकरा कहाची आई छिरक के मिलावे लाहे अब बर्मिक कंपोस्ट हम दौन पर छिरक लेली एकरा खुर्पी से मिला देवे के भी होई जेकी हम मिला रहल जे इदीदी लहरी के बीज हाई एक कठा खेत रोपे के लेल डेर सो गराम बीज के जरूरत पर आई दीदी इदवाई के इमीडा कलोरो पीड कहल जाई छाई डेर सो गराम लहरी के बीज हुपचार करे के लेल एक एमेल दवा के जरूरत होई जे इदी एग यो बात पर जरूर ध्यान देम जुन समय बीज हुपचार होताई ओ समय خाना खाए वाला बर्तन में बीज उपचार न करब हाँ दिदी बीज उपचार करई समाय दास्ताना जरूर लगाबे के हुई छी हाथ में लहरी के बीज उपचार करे के लेल लहरी के बीज और इमीडा कलोरोपीट के होना जरूरी है बीज के उपचार करे के वेरी दास्ताना के भी जरूरत होई था दिदी अब एक रहा ए में डाल के मिला रहा है ची अब एक रहा एही तरह से अच्छा से मिला देवे लाहे देदी अच्छा देदी अब जे हैं बीज उपचार हो गिल एए ठेह भाईया बीज उपचार करे से कौन फायदा ही भाईया देख। देदी बीज के उपचार करे से खेत में लगाएल बीज के चूहा न खत है दिदी और प्राराम्भी का बस्था में शुरू-शुरू में कीट व्याधी न लगते हैं अब खेतो तैयारी हो गेलाई बीजो उपचार हो गेली अब की कड़े के हैं अब रोपाई होते हैं दिदी 40 सेंटीमीटर पर एक एक बीज लगाबे के हैं रोपे के हैं जेकी आहां के हम नाप के बताय देए थती इंची टेप से अब जे है करा 40 सेंटीमीटर पर एक एक बीज रोपे के हैं तो एक बीज यहां रोपाम और दूसरा बीज यहां रोपाम अहीं हिसाब से रोपाई त जाए के हैं आगे मुँए सुरू हां दीदी दान से दान के दूरी 1500 सेंटीमीटर और पधा से पधा के दूरी 40 सेंटीमीटर समझ ली न दीदी दौन पर लगाईला से दू फैयदा है दिदी बारिस के पानी और ज्यादा नमी जिरहत खित में ओई से बचाओ होई या दूसरा फैयदा दिदी मिट्टी भुरभुरा बना लहिया ओई से हावा के आवा गवन बना लहिया और एसा से उपज में 30 पर 30 के बढ़ुतिरी होई या द्धान खराब हो गेला से भईया बड़ा चिंता में रहली है आप लहडी के खेती कैला से एकड़ो समाधान हो जाते लहडी के खेती के लिए इतना जनकारी देली बहुत बहुत धन्यवादी धन्यवादी दिदी चाम बने के कदी चाम बने के चले आना मैं याजी चले आना कदी गान बने के